नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं कुछ ऐसे ही स्टॉक पे। लगभग आप पचास हज़ार का Portfolio बनाइए। अगर आप पचास हज़ार इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो देखिए ये मैंने एक छोटा सा Portfolio बनाया लगभग आठ शेयर का। देखिए आप पूरा ध्यान से सुनिए, मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा कैसे कैसे आपको इन्वेस्ट करना है। ये भले से मैंने आपको एक चार्ट दे दिया है कि ठीक है आपको इस इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना है, ऐसा नहीं है। देखिए अगर मैंने आपको यहाँ पे शेयर दे दिया है, शेयर का नाम बता दिया है, कौन से हैं सेक्टर के, मतलब लार्ज कैप है, सेक्टर का नाम वो भी बता दिया और क्या करंट प्राइस चल रही है और कितना शेयर आपको लेना है वो भी मैंने बता दिया। टोटल काउंटिंग यहाँ पे आ रही है। तो ऐसा नहीं है कि ये मैंने बता दिया तो आप तुरंत ये ये खरीद लो, ऐसा नहीं है। आप एक लेबल देखो और किस तरीके से खरीदारी करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा इस Video के माध्यम से। आप थोड़ा सा बने रहिए Video में। देखिए पहला है आईसीआईसीआई बैंक जो कि लार्ज कैप है और लगभग इसकी करंट मार्केट प्राइस अभी चल रही है सेवन थ्री सिक्स, सात सौ छत्तीस रुपये। यहाँ पे मैंने पाँच क्वांटिटी बोला है, लगभग टोटल होता है इसका रेट तीन हज़ार छः सौ अस्सी रुपये। तो देखिए आप सभी लोगों को पता है कि अभी थोड़ा सा कोविड का ओमिक्रॉन को लेके थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रही है, तो आप एक साथ कभी भी पैसा नहीं लगाइए। भले से आप पचास हज़ार इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो सही है, बहुत बढ़िया है, लेकिन एक साथ पैसा नहीं लगाइए। एक शेयर इसका खरीद लीजिए आईसीआईसीआई बैंक का। दूसरा यहाँ पे है बजाज फाइनेंस, लार्ज कैप है, फाइनेंस में, फाइनेंस सेक्टर में काम करता है जो कि कस्ट, बहुत ही बढ़िया है मार्केट में, मार्केट लीडर है। लगभग इसका अभी जो रेट चल रहा है छः हज़ार आठ सौ पचास रुपये। अब यहाँ पे इसका एक शेयर तो अभी लेना ही है क्योंकि एक बहुत ही अच्छे रेट पे ये आपको मिल रहा है, तो ये शेयर अभी आप ले लें। दूसरा है, तीसरा है हैप्पीएस्ट माइंड, हैप्पी माइंड्स, ये मिड कैप है, IT sector का बहुत ही बढ़िया है। ये भले से लिस्टिंग थोड़ा अभी जल्दी हुआ तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये स्टॉक बढ़िया नहीं है, बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, बहुत धांसू है। और ये लगभग तेरह सौ बाईस रुपये पे आज अपर सर्किट था। मैं आपको ध्यान से बता दूं, आज अपर सर्किट था क्योंकि ये ए, ए एस एम के लिस्ट से ये निकल गया है, ठीक है। तो आपको ये जो पांच शेयर लेना है ना, आप ये पांच शेयर ज़रूर ले लें क्योंकि इसका जो नेक्स्ट टारगेट है वो लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास का है।
क्योंकि 1500 के करीब तो ये टच ही करके आया था और 1100, 1200, 1100, 1200 के आसपास ये घूम रहा था। तो आपको अगर ख़रीदारी करना है तो आप इस स्टॉक में ख़रीदारी करिए और टोटल का टोटल आप ख़रीदारी करिए, ठीक है ना। टोटल का टोटल आप पाँच शेयर है तो पाँच शेयर आप यहाँ पे ख़रीदारी कर लीजिए। अब बचा चौथे नंबर पे India Mart, mid cap company है, ऑनलाइन सर्विसेज में काम करती है। इसका भी जो करंट मार्क, करंट अभी प्राइस जो चल रहा है छः हज़ार चार सौ इक्यानवे रुपये, तो ये आपको ले लेना है क्योंकि ये लगभग दस हज़ार से वापस आया है। तो आपको लगभग लगभग साढ़े तीन हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है, साढ़े तीन हज़ार चार हज़ार का, तो आपको ख़रीदारी कर ही लेना है। अब बचा पीआई इंडस्ट्रीज, ये भी बहुत ही बढ़िया केमिकल सेक्टर है जो कि एग्रीकल्चर में आ, बहुत ज़्यादा महत्व है इसका। और यहाँ पे देखिए डाइवर्सिफाई केमिकल है, ये लगभग अभी अट्ठाईस सौ पचास रुपये के आसपास अभी मिल रहा है, तो ये भी आप उठा लें। पता है क्यों? क्योंकि ये भी लगभग तीन हज़ार पैंतीस सौ के आसपास से लौट के आया है, तो बहुत ही अच्छा है। बजट के टाइम में आपको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे alkyl mine. Alkyl mine mid cap है, ये भी स्पेशलिटी केमिकल में काम करता है। लगभग तीन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये का रेट है और यहाँ पे लगभग दो शेयर आपको ख़रीदना है और लगभग तीन हज़ार छः सॉरी यहाँ पे छः हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये का इसका रेट, मतलब टोटली इसका बजट हो रहा है। तो आपको ये शेयर खरीद लेने हैं। लगभग ये पैंतालीस छियालीस सौ के आसपास से वापस आया है, आपको बहुत ही अच्छे रिटर्न में मिल रहा है ये। और यहाँ पे जो देखिए सातवें नंबर का है एस्ट्रल लिमिटेड, जो कि मिड कैप है। ये बहुत ही बढ़िया पाइप कंपनी है, जो कि पाइप में अगर हम देखें तो नंबर वन है, नंबर वन कंपनी है। इसका अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है लगभग तीन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये। और आपको यहाँ पे दो शेयर मैंने दिया है, तो आप यहाँ पे एक शेयर अभी ख़रीदें इस स्टॉक का। अभी आपको एक शेयर ही ख़रीदना है और लगभग यहाँ पे छः हज़ार तीन सौ अस्सी का बजट हो रहा है, तो आप एक शेयर ख़रीदेंगे तो तीन हज़ार एक सौ नब्बे ही रुपये आपके लगेंगे।
चौथे नंबर पे आ गया D Mart. D Mart large cap company है और कंज्यूमर बिजनेस में ये काम करती है। आप सभी लोगों को पता है कि डी मार्ट क्या है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें, इसका अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है चार हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये। तो आप यहाँ पे मैंने दो शेयर आपको लेने के बोले हैं, तो आप यहाँ पे एक ही शेयर उठाएँ, ठीक है। यहाँ पे इसका एक शेयर और यहाँ पे ये नीचे वाले दोनों का एक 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 शेयर, ठीक है। और ये जितने हैं सबका आप जितना मैंने दिया है उतना उतना आप शेयर खरीद सकते हैं। देखिए मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे केवल एक शेयर आपको ख़रीदने हैं, ठीक है। चार आप बाद में ख़रीदें। ये लगभग सात सौ रुपये के आसपास अगर आपको मिलता है या साढ़े छः सौ रुपये के आसपास मिलता है तो आप इसको ख़रीद लें, ठीक है ना। लेकिन सात सौ रुपये के आसपास मिले तो आपको दो शेयर ज़रूर और बाई कर लेना है। और यहाँ पे देखिए नीचे है एस्ट्रल। एस्ट्रल में आप एक ही ख़रीदें। ये लगभग तीन हज़ार के भाव के आसपास आएगा तो इस स्टॉक में और आप ख़रीदारी आप एक और ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे एक ही शेयर ख़रीदें। डी मार्ट ये लगभग पैंतालीस सौ से चौवालीस सौ रुपये के अगर रेंज में आता है ना तो एक शेयर आप और ऐड करें। यहाँ पे फ़िलहाल आप एक ही शेयर ख़रीदें, ठीक है ना। ये टोटली बजट है, मैंने आपको बता दिया। आप आराम से अगर ख़रीदेंगे तो भी आपको एक बहुत ही अच्छा Portfolio बनेगा। पचास हज़ार कम नहीं होता है, लेकिन अगर Share market के हिसाब से समझे तो पचास हज़ार बहुत ही छोटी रकम है, ठीक है। Okay, thank you friend.